नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और आपका स्वागत करता हूं लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में। अगर आप खांसी की समस्या से परेशान हैं और तुरंत खांसी जड़ से खत्म करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो जरूर देखें। किसी भी वजह से आपको खांसी हो रही हो तो उसके लिए मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बता रहा हूं जिसको लेने से एक बार में ही आपको खांसी में पूरा आराम आ जाएगा। सब चीजें घर में ही मिल जाएंगी, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एकदम सस्ती चीजें हैं और इसमें कोई भी ऐसी चीज हम नहीं डालने वाले हैं जो हमको कोई गर्मी करती हो। इस नुस्खे को बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको दे सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो यहाँ पे हमने इस नुस्खे को बनाने के लिए अदरक लिया दोस्तों, आप देख रहे हैं, और खांसी जुकाम के लिए तो ये रामबाण दवा की तरह काम करती है। इधर इसको लिया और उधर बीमारी को ये ठीक कर देती है दोस्तों। तो ये एक मीडियम साइज की अदरक की गांठ हमने ले ली है। अदरक के इस टुकड़े को छील लेंगे और छील करके इसका छिलका हटा देंगे। अब ये जो छीली हुई अदरक हमारे पास में है ना, इसका क्या करना है, इसको हम छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये नुस्खा जो है ना दोस्तों, खांसी के साथ साथ छाती में जमा कफ को भी दूर कर देता है, जिससे सांस खुल कर आने लगती है। तो इस अदरक के पूरे टुकड़े को हम छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब इनको काटने के बाद हम क्या करेंगे, अब हम मिक्सी के जार में अदरक के इन सारे टुकड़ों को डाल लेंगे। इनको पीसने के लिए हमको इसमें पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिना पानी के ही ये बहुत आसानी से पिस जाएंगे। ये देखिए, ये अदरक जो है बहुत ही आसानी से पिस गई है और अब बारी है इसको छानने की। तो ये चाय छानने वाली जो चलनी होती है ना दोस्तों, उस चलनी से ये जो अदरक का पेस्ट है इसको छान लेना है। चलनी में डालकर चम्मच से दबाएंगे ना दोस्तों, तो बड़े आराम से अदरक का खूब सारा रस निकल कर आ जाएगा, कोई ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी। एक मीडियम साइज की अदरक की गांठ से एक चम्मच अदरक का रस आसानी से निकल आएगा दोस्तों। जिन लोगों के पास एक कद्दूकस है ना और इसको काम में लेना चाहते हैं, तो वो क्या करें कि अदरक को पहले छील लें और फिर इस छिली हुई अदरक को कद्दूकस कर लें। कद्दूकस करने से अदरक के बारीक बारीक लच्छे से आपको मिल जाएंगे जो अदरक के रस से भरे हुए होते हैं। अब इन अदरक के लच्छों को आप अपनी चाय छानने वाली चलनी में डाल लीजिए और डालने के बाद पहले की तरह से ही चम्मच से दबा दबा कर अदरक का रस निकाल लें। तो ये दो तरीके हैं अदरक का रस निकालने के। आपको जो तरीका अच्छा लगे, आसान लगे, आप उस तरीके से अदरक के रस को बना सकते हैं। तो ये तो अदरक का रस हो गया। अब ये जो अदरक का रस है ना दोस्तों, इसकी केवल आधा चम्मच, खाना खाने वाली आधा चम्मच भरकर और आपको ले लेनी है एक कटोरी में। बाकी बचा हुआ आप फ्रिज में रख दें। अब नुस्खे के लिए जो दूसरी चीज लेनी है वो है शहद। दोस्तों ये जो शहद होता है ना, ये खांसी के लिए, गले के लिए बहुत ही कमाल की चीज होती है। खांसी को ये बहुत तेजी से ठीक कर देता है। गले के अंदर की सतह जो होती है ना, उसके लिए मलहम या क्रीम की तरह काम करता है। तो ये एक चम्मच शहद की पूरी भर कर के दोस्तों आपको ले लेनी है और अपने इस आधा चम्मच अदरक के रस में डाल लेनी है।
अब ये जो मिक्सचर है ना, ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा, तो इसको पानी मिलाकर हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे। इसके अंदर हमको दो चम्मच भरकर पानी की भी डाल लेनी है दोस्तों, इतना काफ़ी है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा पतला भी हो जाएगा और इसका असर भी कम हो जाएगा। और अब हमको इसको अच्छी तरह से मिला लेना है। ये हमारा नुस्खा बनकर तैयार हो जाएगा। अब ये नुस्खा आपको बनाकर पी लेना है। अगर आप सुबह सुबह खाली पेट ले रहे हैं तो बहुत ही अच्छा है। सुबह, दिन में या शाम को, रात को कभी भी इसको ले सकते हैं। बस एक बात ये ध्यान रखें कि इसको पीने के एक आध घंटे बाद तक आप कुछ नहीं खाएं पिएं, ताकि ये अच्छे से असर कर सके। एक बार पीते ही इससे तेज से तेज खांसी में भी गजब का फायदा हो जाता है दोस्तों। आप इसको दिन में दो बार सुबह शाम बनाकर दो तीन दिन तक लगातार ले लेंगे ना दोस्तों, तो आपकी तेज से तेज खांसी भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो ये था आज का हमारा नुस्खा खांसी ठीक करने का। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबको फ़ायदा मिले।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे और health tips देखते रहने के लिए Sachin Goyal चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।